तो आज मैं इस वीडियो में आपको Edge Joining Foot के बारे में बताऊंगी, इसका फुल डेमो दूंगी और इसका क्या यूज़ होता है और हमारे फैब्रिक पे हम इस फुट की हेल्प से क्या-क्या वर्क कर सकते हैं, आज मैं इस वीडियो में बताऊंगी आपको। तो hello friends, welcome back to my channel and thanks for watching this video. और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन के बटन को ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी ऐसी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप सबको मिलती रहे। इस किट का रिव्यू जो है मैं अपनी पिछली वीडियो में दे चुकी हूँ, अगर आपने नहीं देखा है तो मैं लिंक आई बटन में दे दूँगी, आप वहाँ से इस वीडियो को देख सकते हैं। बॉक्स को करेंगे हम ओपन और फिफ्थ नंबर का जो फुट है उसे हम निकाल लेंगे। तो ये है हमारा Edge Joining Foot और ये फ्रंट साइड से आपको कुछ इस तरीके से दिखाई देगा और बैक साइड से आपको कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। सेंटर में इसमें एक पैनल होता है जो, अ, मशीन को गाइड करता है एज को ज्वाइन करने में। तो देख, देख आपको, अ, वीडियो में दिख रहा होगा कि ये फुट किस तरीके से है और जो सेंटर में इसका पैनल है वो किस तरीके से है। इस फुट की हेल्प से आप दो पार्ट को ज्वाइन कर सकते हैं और ये पैनल गाइड करता है उन दो पार्ट को जोड़ने के लिए। बहुत हेल्पफुल फुट है ये फुट, आपके पास तो होना ही चाहिए। तो चलिए इस फुट को हम मशीन पर फिक्स कर लेते हैं और आपको बताते हैं इसका यूज़। तो फुट को मशीन में अटैच करने का प्रोसेस है जो मैं अपनी पिछली वीडियो में बता चुकी हूँ आपको। अगर आपने नहीं देखा है तो मेरी पिछली वीडियो आके देख सकते हैं। बहुत आसानी से ये फुट जो है हमारी मशीन में अटैच हो जाते हैं। अब हमें क्या करना है, हमें वो फैब्रिक लेना है जिस फैब्रिक को हमें अटैच करना है। तो मैंने दो पार्ट में अलग-अलग फैब्रिक लिए हुए हैं और देखिए मेरे पास ये दो अलग-अलग फैब्रिक हैं, इन दोनों को मैं ज्वाइन करूँगी। और जहाँ से हमें ज्वाइन करना है मैंने वहाँ से इसको फोल्ड किया हुआ है। देखिए कुछ इस तरीके से आपको जितना भी अपने हिसाब से मार्जिन रखना है फोल्डिंग के लिए आप रख सकते हैं। मैंने थोड़ा सा, अ, एक्स्ट्रा मार्जिन पे इस कपड़े को फोल्ड किया हुआ है। तो देखिए पहले हमें जो फर्स्ट पार्ट है हमारा पैनल के इस साइड से फिक्स करना है। पैनल जो है हमारा सेंटर में आना चाहिए और सेकंड पार्ट को पैनल के इस साइड से फिक्स करना है। देखिए मैंने दोनों पार्ट को रख लिए हैं फैब्रिक के जो मुझे ज्वाइन करने हैं। और आपको फैब्रिक को एक के ऊपर एक नहीं रखना है, पैनल को सेंटर में ही रहने दीजिए आप और थोड़ा फैब्रिक को आप बिल्कुल दोनों को अलग-अलग तरीके से ही रखिए। स्टिच आप अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर सकते हैं। मैं जिगजैग स्टिच जो है आपको इसके ऊपर करके दिखाऊंगी ताकि आपको क्लियर ही समझ में आए कि मेरे दोनों पार्ट किस तरीके से ज्वाइन हो रहा है। लेंथ और विड्थ मैंने 1.6 एंड 4.5 रखी हुई है। तो देखिए किस तरीके से मैंने फैब्रिक को एक के ऊपर एक नहीं रखा हुआ है। मैंने दोनों फैब्रिक जो है वो अलग-अलग हैं, आप देख पा रहे होगे वीडियो में, और कितनी फिनिशिंग से ये, ये फुट फैब्रिक के दोनों पार्ट को ज्वाइन कर रहा है।
तो देखिए दोनों फैब्रिक के दोनों पार्ट जो है अलग अलग थे, वो इस फुट ने ज्वाइन कर दिए हैं और आपको ये जॉइन बिल्कुल भी नज़र नहीं आ रहा होगा, वीडियो में आपको दिख रहा होगा, आपको लगेगा नहीं कहीं से कि मैंने ये दो अलग अलग फैब्रिक के पार्ट जो है वो एक साइड ज्वाइन करे हैं। बैक साइड से आपका जो मार्जिन है, आप चाहें तो इसके ऊपर एक सिलाई लगा सकते हैं, ऐसे ही छोड़ना चाहें तो आप ऐसे भी छोड़ सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट आप इस फुट की हेल्प से अपने दो अलग अलग पार्ट को जोड़ सकते हैं और इसके ऊपर एम्ब्रॉयडरी कर सकते हैं। बहुत ही फिनिशिंग से ये पार्ट जुड़ जाते हैं और कहीं से भी आपको ये जोड़ नज़र नहीं आता है। तो इसका सबसे बड़ा यूज़ तो यही है। तो अब ये मैंने आपको एक यूज़ करके दिखाया है कि इस फुट से एक वर्क होता है। दूसरा वर्क मैं करके दिखाऊंगी कि इस फुट से और कौन सा वर्क हो जाता है। तो देखिए मैंने एक फैब्रिक ले लिया है और ये मेरे पास एक लेस है। तो लेस जब भी हमें कोई किनारे पे अपनी लेस अटैच करनी होती है तो बहुत प्रॉब्लम होती है हमें लेस अटैच करने में, आ, कहीं से टेढ़ा ताड़ा होता है हमारा। बट इस फुट की हेल्प से आप अपनी कोई भी बॉर्डर पे, चुन्नी पे, साड़ी पे, कहीं पे भी आपको किनारे पे लेस अटैच करनी है तो आप इस फुट की हेल्प से बहुत ही आसानी से और बहुत ही फिनिशिंग से अपनी लेस अटैच कर सकते हैं। देखिए किस तरीके से मैंने दोनों पार्टों को रखा हुआ है। एक साइड मैंने फैब्रिक रखा हुआ है और एक साइड मैंने लेस रखी हुई है। और जो पैनल है मेरा, जो फुट का फुट का जो पैनल है वो सेंटर में है। स्टिच आप अपने अकॉर्डिंग कोई सी भी सिलेक्ट कर सकते हैं। मैंने जिग स्टिच इसके ऊपर सिलेक्ट की हुई है और मैं अलग थ्रेड से आपको इसके ऊपर वर्क करके दिखा रही हूँ ताकि आपको समझ में आए, वरना आप सेम कलर से करेंगे तो आपको कहीं से लगेगा ही नहीं कि आपने कोई पार्ट इसके ऊपर जोड़ा है या आपने लेस कहाँ से अटैच की है। देखिए कितनी फिनिशिंग से मेरी इस पार्ट फैब्रिक के ऊपर लेस अटैच हो रही है। बहुत ही हेल्पफुल फुट है ये। मैं आपको तो एडवाइस दूंगी कि ये फुट आपके पास होना चाहिए, क्योंकि नॉर्मली हम लेस वगैरह ज़्यादातर हम अपने चुन्नी दुपट्टा या ड्रेस वगैरह बनाते हैं तो उनमें ज़रूर अटैच करते हैं और बहुत ही प्रॉब्लम होती है हमें लेस अटैच करने में। तो देखिए कितनी फिनिशिंग से ये मैंने इस फैब्रिक के ऊपर किनारे पे ये बॉर्डर बनाया है और किनारे पे मैंने ये लेस अटैच की है, कितनी फिनिशिंग से लेस ये अटैच हो चुकी है। इस तरीके से आप इसके ऊपर बहुत ये लेस अटैच कर सकते हैं, बॉर्डर अटैच कर सकते हैं। अपनी फैब्रिक ड्रेस पे कोई भी डिज़ाइन बना रहे हैं और आपका पार्ट अलग अलग हैं, दो अलग अलग कलर के हैं, तो वो भी आप इस फुट की हेल्प से ज्वाइन कर सकते हैं। देखिए कितनी फिनिशिंग से ये मेरी लेस इस फैब्रिक के ऊपर अटैच हुई है। आपको बार बार सिलाई लगाने की ज़रूरत नहीं है कि आप पहले फर्स्ट पार्ट फैब्रिक पे सिलाई लगाएं फिर लेस पे लगाएं, एक बार में ही आपके दोनों आ, काम हो जाते हैं। लेस भी अटैच हो जाएगी इस फुट से और आपके दो पार्ट भी ज्वाइन हो जाएंगे इस फुट से। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो कैसा लगा? अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करिएगा और कमेंट ज़रूर करिएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे आपको एक नए फुट के डेमो के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।